हेलो स्टूडेंट, Excellentexam में मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि सर 12th के बाद क्या करें, कौन सा कोर्स करें जिसे हमें अच्छा बेनिफिट हो या हमें अच्छा साबित हो आगे चलकर। तो दोस्तों आज के video में हम यही डिस्कस करेंगे कि 12th के बाद हम कौन सा कोर्स अपनाएं जिससे कि आगे चलकर हमें अच्छा बेनिफिट हो। तो दोस्तों फटाफट इस video को आप लोग लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों आपको कोई भी कोर्स के बारे में जानना है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Nine four five one zero nine four three five six ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। आपको जिस कोर्स के बारे में आपको जानना है आप हमें मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे 12th के बाद क्या करें। तो दोस्तों इसको हमने दो भागों में बांटा हुआ है। यहाँ पर पहला आपका जाता है टेक्निकल कोर्स, दूसरा आपका आ जाता है नॉन टेक्निकल कोर्स। तो सबसे पहले बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे टेक्निकल कोर्स, यानी कि दोस्तों ये जो कोर्स होगा ये सिर्फ साइंस के स्टूडेंट ही कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ साइंस के स्टूडेंट ही कर पाएंगे, जिसमें कि कुछ कोर्स हैं यहाँ पर जिसमें कि आपका सबसे स्पेशल होता है आपका बीटेक। बीटेक जो होता है वे मैथ के स्टूडेंट ही कर पाएंगे, बायो के नहीं कर पाएंगे। ध्यान सुनेगा, बीटेक जो होता है वो सिर्फ मैथ के स्टूडेंट करते हैं, यानी कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आता है। और उसी तरीके से ये छोटा कोर्स होता है डिप्लोमा, जिसे हम पॉलिटेक्निक के थ्रू हम डिप्लोमा कोर्स करते हैं, जो 3 साल का होता है और ये जूनियर इंजीनियर का पद पर ये होता है, ठीक है। तो ये दोनों कोर्स सिर्फ मैथ वाले स्टूडेंट ही कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों बात करते हैं, अगर आपको बीटेक करना है, बीटेक के बारे में अधिक जानकारी आपको चाहिए तो आप हमें आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जिस कोर्स के बारे में आपको जानना है आप कमेंट करेंगे तो नेक्स्ट video हमारा उस कोर्स के रिलेटेड होगा। तो ये दोस्तों दो है। जैसा कि आप जानते हैं कि बीटेक में आपका 4 साल का कोर्स होता है, डिप्लोमा आपका 3 साल का कोर्स यहाँ पर होता है। बात कर लेते हैं दोस्तों तो बीटेक, बीटेक ये आपका एक आपका आईआईटी के अंतर्गत बीटेक होता है, एक आपका एनआईटी के अंतर्गत होता है और एक आपका यूपीटीयू यानी कि स्टेट लेवल का जो इंजीनियरिंग होता है उसमें भी आपका बीटेक का कोर्स यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। डिटेल जानकारी के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद इसी में दोस्तों आपका पीएमटी नीट के थ्रू हम एमबीबीएस, ध्यान सुनिएगा, एमबीबीएस का भी कोर्स करते हैं, जिससे कोर्स करने पर हम डॉक्टर बनते हैं। ये सिर्फ बायो वाले स्टूडेंट ही कर सकते हैं, ठीक है। ये रहा दोस्तों कुछ टेक्निकल कोर्स जो कि मैथ और बायो के स्टूडेंट यहां पर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं, दूसरा कोर्स आपका आ जाता है यहाँ पर नॉन टेक्निकल कोर्स, जिसे हम स्नातक की भी डिग्री बोलते हैं, यूजी डिग्री भी बोलते हैं, ठीक है। नॉन टेक्निकल कोर्स को हमने 4 भागों में बांटा है। पहला आपका विज्ञान वर्ग यानी कि साइंस, दूसरा आपका वाणिज्य वर्ग यानी कि कॉमर्स, तीसरा आपका कला वर्ग यानी कि आर्ट्स, और चौथे में हमने अन्य को रखा है, अदर को रखा है, जो शेष बचेगा उसको हम उसमें बांटेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर डिटेल में इसकी, तो ध्यान से सुनिएगा आप लोग कि नॉन टेक्निकल कोर्स में पहला हम लेते हैं विज्ञान वर्ग, ठीक है। इसके अंतर्गत हम इसमें आपके मैथ वाले स्टूडेंट और बायो वाले स्टूडेंट ही ले सकते हैं। और इसके अंतर्गत जो कोर्स होता है दोस्तों वह आपका होता है b.sc. b.sc आप जानते हैं बैचलर ऑफ साइंस, जो कि आपका तीन साल का ये कोर्स होता है, ठीक है। ये तीन साल का आपका कोर्स होता है, सिर्फ मैथ या बायो वाले स्टूडेंट ही इसको ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों दूसरा आपका आ जाता है यहाँ पर वाणिज्य वर्ग, ठीक है, यानी कि इसे सिर्फ सॉरी ये कॉमर्स होता है, ठीक है। इसको कॉमर्स के स्टूडेंट ले सकते हैं और मैथ के भी स्टूडेंट ले सकते हैं। इसके अंतर्गत आप ग्रेजु-, ग्रेजुएशन में आप बीकॉम करेंगे, ठीक है। बीकॉम में ध्यान सुनिएगा, बीकॉम जो है वह मैथ के स्टूडेंट कर सकते हैं और कॉमर्स के स्टूडेंट कर सकते हैं। इसे बायो के स्टूडेंट नहीं कर से, नहीं कर सकते और आर्ट्स के भी स्टूडेंट इसे नहीं कर सकते हैं, ध्यान सुनिएगा। इसके बाद दोस्तों तीसरा पॉइंट हमारा आता है कला वर्ग, यानी कि आर्ट्स। इसमें सभी ये, ये जो डिपार्ट है इसमें सभी छात्र यानी कि ऑल स्टूडेंट इसे कर सकते हैं। यानी कि इसके अंतर्गत बेसिक बात करें तो इसमें आपका बीए आता है, जिसे हम कहते हैं बैचलर ऑफ आर्ट्स। इसे मैथ्स के भी बच्चे कर सकते हैं, बायो के भी कर सकते हैं, कॉमर्स के भी कर सकते हैं और आर्ट्स के भी बच्चे कर सकते हैं। इसी के अंतर्गत दोस्तों ग्रेजुएशन में आपका लॉ आता है, यानी कि एल एल बी, ठीक है, एल एल बी भी आप इसी के अंतर्गत कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान सुनिएगा दोस्तों, ये जो कला वर्ग है ये बहुत बड़ा डिपार्ट होता है, इसमें बहुत सारे कोर्स कराए जाते हैं। खास करके इसमें बेसिक जो होता है आपका बीए होता है और एलएलबी होता है। बाकी आपको कोई दूसरा कोर्स करना है तो उसे आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, और या फिर किसी भी कोर्स के बारे में आपको जाननी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं इससे आपको बेनिफिट क्या होता है। तो सबसे पहले बात करें तो जो साइंस के स्टूडेंट है, अगर उनके साइंस में रुचि है, ध्यान सुनेगा, ये जो आपको सब्जेक्ट चूज करना है यानी कि जो भी कोर्स आपको चूज करना है आप अपने रुचि के हिसाब से ही सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। किसी के बहकावे में मत आइएगा कि नहीं मेरा फ्रेंड ये कर रहा है या बीटेक कर रहा है तो हम भी वही कोर्स करेंगे, ऐसा नहीं है। आपको जो लगता है कि ये मुझे अच्छा लगता है, इसे मुझे करना चाहिए, तो सो आपको वही कोर्स आपको करना चाहिए, ठीक है। फिर भी आपको इसमें भी आपको सम, समस्या आती है तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं या फिर फोन कर सकते हैं, आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों, तो ये आपका b.sc बैचलर ऑफ साइंस होता है, तीन साल का ये कोर्स होता है। इसके बाद अगर आप b.sc क्लियर कर लेते हैं, इसके बाद आप एमएससी करेंगे, ठीक है। एमएससी के बाद अगर आप आगे भी पढ़ाई करना चाहते हैं तो इसके बाद आप यहाँ पर बीएड कर सकते हैं। बीएड करने के बाद आप एक तरीके से आप टीचर बन जाएंगे। आप प्राइवेट स्कूल में भी पढ़ा सकते हैं और सरकारी का जब फॉर्म निकलता है तो सरकारी का फॉर्म फिलअप करके आप सरकारी टीचर भी बन सकते हैं। यानी कि दोस्तों ये जो नॉन टेक्निकल का कोर्स है ये ज़्यादातर वही स्टूडेंट कर, कोर्स करते हैं जिन्हें सरकारी नौकरी करनी होती है। ध्यान सुनिएगा, जिन्हें सरकारी नौकरी करनी होती है वह यही कोर्स अपनाते हैं, खासकर इस कोर्स को छोड़कर जो कॉमर्स है इस कोर्स को छोड़कर, क्योंकि दोस्तों ये जो कॉमर्स होता है इसमें ज़्यादातर बच्चे बीकॉम करने के बाद मैनेजमेंट का कोर्स करते हैं। बीकॉम करने के बाद मैनेजमेंट का कोर्स करते हैं। आपने नाम सुना होगा यहाँ पर एमबीए का। जी हाँ दोस्तों, आपने नाम सुना होगा एमबीए का। तो दोस्तों ज़्यादातर स्टूडेंट जो होते हैं वो कॉमर्स करते हैं, यानी कि कॉमर्स के तहत बीकॉम करते हैं। बीकॉम के बाद आप मैनेजमेंट का कोर्स करते हैं, यानी कि एमबीए करते हैं, और उन्हें प्राइवेट नौकरी यानी कि उन्हें अच्छा खासा यहाँ से नौकरी मिल जाती है। कोई कंपनियां आती हैं और उन्हें सेलेक्ट करके ले जाती है और अच्छा खासा सैलरी भी उन्हें मिलती है। ऐसा नहीं है कि इसमें सभी स्टूडेंट जो भी करते हैं सभी को ऐसा हो, ऐसा सबके साथ नहीं होता है। इसलिए जो भी कोर्स आपको करना है वो सोच समझकर करिएगा। बात कर लेते हैं दोस्तों, ये जो कॉमर्स का होता है इसमें ज़्यादातर अगर आप करना चाहते हैं तो आपका इस इंग्लिश जो है वो स्ट्रांग होनी चाहिए, यानी कि कॉम बी कॉम करते करते आपको अच्छे से इंग्लिश बोलना आना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं भी मैनेजमेंट का कोर्स करूँ तो इसके लिए आपको अच्छे से इंग्लिश बोलना आना चाहिए, तभी आप मैनेजमेंट का कोर्स में आप सक्सेस हो पाएंगे, अन्यथा आप एमबीए करके भी आप घर पर बैठे रहेंगे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कला में। तो इसके ध्यान सुनेंगे दोस्तों, कॉमर्स में और सारे कोर्स आते हैं, जिस तरीके से आप कह सकते हैं कि आप सीए भी कर सकते हैं, चार्टेड अकाउंटेंट का भी कोर्स कर सकते हैं, बीबीए भी कर सकते हैं, इसके तहत आप बीएमएस भी कर सकते हैं। लेकिन ज्यादातर जो बच्चे करते हैं वो बीकॉम का कोर्स करते हैं, ये ग्रेजुएशन का कोर्स होता है। इसके बाद या तो आप बहुत सारे स्टूडेंट आप बीकॉम के बाद एमकॉम करते हैं, ठीक है, और इसके बाद आप बीएड या बीटीसी करके आप वो टीचर बन जाते हैं। सिंपल सी बात, जैसे बीएससी में हुआ इसी तरीके इसमें भी होता है। इसी तरीके से बहुत सारे बच्चे बीए करते हैं और इसके बाद आपका एमए करते हैं। इसके बाद दोस्तों वो या तो बीएड कर लेते हैं या बीटीसी कर लेते हैं, इस तरीके से वो टीचर बन जाते हैं। तो ज्यादातर ये कोर्स करने वाले जितने भी छात्र होते हैं वो सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं। यानी कि दोस्तों नोट पॉइंट की बात करें तो आपको करना क्या है, अगर आप इसमें से कोई भी कोर्स सेलेक्ट करते हैं, ध्यान सुनिएगा, इसमें से आप कोई भी कोर्स सेलेक्ट करते हैं तो जब आपका 12th क्लियर हो चुका ही है, इसके बाद इसमें से आप कोई भी कोर्स करेंगे तो कोर्स करने, करते समय आपको साथ में सरकारी नौकरी का भी फॉर्म फिलअप करना है।
सरकारी नौकरी का भी फॉर्म फिलअप करते चलना है, यानी कि साथ में आपको ग्रेजुएशन की डिग्री करनी, यानी ग्रेजुएशन की पढ़ाई करनी और साथ में जो भी 12th पास की जितनी भी वैकेंसी जैसे कि रेलवे की हो गई, एसएससी की हो गई और बहुत सारे नौकरियाँ हैं, तो उनकी भी आप, उनकी भी आपको साथ में तैयारी करते चलना है। अगर आप अच्छी तैयारी यहाँ से करते हैं तो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होते होते आपको सरकारी नौकरी भी मिल जाएगी, यानी कि कम समय में आप अच्छा रिस्पॉन्स कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने आपको क्या कहा कि नॉन टेक्निकल कोर्स में सिर्फ कॉमर्स को छोड़कर ज्यादातर बच्चे जो भी ये कोर्स लेते हैं वो सरकारी नौकरी की ही तैयारी यहाँ पर करते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, चौथा पॉइंट आपका था अन्य में, अदर। अदर में दोस्तों आपका जैसे कि ट्रिपल सी की डिग्री आप ले सकते हैं, यानी कि इसमें से कोई भी कोर्स आप कर रहे हैं, अगर आप सरकारी नौकरी करना चाहते हैं, यानी कि आप अगर b.sc भी कर रहे हैं, अगर इसके साथ साथ आप सरकारी नौकरी भी करना चाहते हैं, या बीकॉम कर रहे हैं सरकारी नौकरी करना चाहते हैं, या आर्ट्स में यानी कि बीए कर रहे हैं आप सरकारी नौकरी करना चाहते हैं, तो उसके साथ साथ आप ट्रिपल सी का भी डिग्री ले सकते हैं। ट्रिपल सी यानी कि एक कंप्यूटर का एक डिग्री होती है, इसको आपको लेना अनिवार्य होता है, क्योंकि बहुत सारे आ, सरकारी नौकरी ऐसी होती है जिसपे इसका बहुत बड़ा रोल होता है, यानी कि वो वैकेंसी, ध्यान सुनेगा, वो वैकेंसी 12th पास पर ही होती है, लेकिन इसके साथ साथ आपकी ट्रिपल सी की डिग्री भी अनिवार्य होती है। ठीक है, ट्रिपल सी की डिग्री अनिवार्य होती है। तो ये आपका तीन साल का कोर्स, सॉरी, ये तीन महीने का कोर्स होता है और आपको ऑनलाइन एग्जाम देना होता है और इसके बाद आपको ये सर्टिफिकेट यहाँ पर मिल जाएगा। इसके तहत दोस्तों अगर बात करते हैं कौन सी नौकरी आएगी, इसमें आपके यूपी वाले जो बच्चे हैं लेखपाल, लेखपाल की नौकरी में आपके 12th की डिग्री होनी चाहिए और इसके साथ ट्रिपल सी होना चाहिए। और इसमें आपने वीडियो का नाम सुना होगा, वीडियो का नाम सुना होगा, ग्राम विकास अधिकारी। इसमें भी जो वैकेंसी होती है 12th पास पर ही होती है, लेकिन इसमें भी ट्रिपल सी मांगा जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी नौकरी मानी जाती है। तो आप सभी ट्रिपल सी का भी कोर्स यहाँ पर करके रख सकते हैं अगर सरकारी नौकरी आपको करनी है तो। इसके साथ साथ दोस्तों आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप आईटीआई का भी कोर्स कर सकते हैं। बात करते हैं तो आईटीआई का कोर्स जो होता है वो दो साल का होता है। आप चाहें तो ग्रेजुएशन के साथ में कर सकते हैं या फिर ग्रेजुएशन करने के बाद ही कर सकते हैं। इसका बहुत बड़ा रोल जो आईटीआई का बात करते हैं तो आईटीआई का रोल बहुत बड़ा होता है आपके रेलवे में। जी हाँ दोस्तों, रेलवे में रेलवे में अगर आपने आईटीआई की डिग्री कर रखा है तो बहुत जल्दी सिलेक्शन होने के आपके चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे 2018 में एक वैकेंसी आई थी आपके रेलवे में आपके एएलपी और आपके टेक्नीशियन की, जिसमें कि एलपी यानी कि लोको पायलट यानी कि जो ट्रेन ड्राइवर होती उनकी वैकेंसी आई थी, उसमें आपका 12th की डिग्री होती है और उसके साथ साथ आपकी आईटीआई की डिग्री होनी चाहिए। अगर ये आप किए थे तो इसमें सिलेक्शन जो हुआ था वो 45 नंबर तक भी हुआ था। इसलिए आप अगर सरकारी नौकरी की तैयारी करना चाहते हैं तो आप आईटीआई के भी डिग्री रख सकते हैं, यानी कि अगर आप रेलवे में जाना चाहते हैं तो आपके पास आईटीआई की डिग्री होनी चाहिए, क्योंकि अब धीरे-धीरे पूरी उम्मीद है कि रेलवे की जो भी वैकेंसियां आएंगी, जैसे कि आपकी ग्रुप डी की भी हो गई, तो उसमें भी अब आपकी आईटीआई की मान्य किया जाएगा। इसलिए अगर आप रेलवे की तैयारी करना चाहते हैं तो आप आईटीआई का भी डिग्री साथ में रख सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों I hope कि आपको पूरी तरीके से ये video समझ में आ गया है। अब आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि हमें कौन सा course करना चाहिए और कौन सा course नहीं करना चाहिए। अगर इसमें से कोई दूसरा course भी आपके मन में आ रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या उस course के बारे में अगर आपको जानना है तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। तो आपके कमेंट के हिसाब से हम लोग नेक्स्ट video में उसी course के बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों जो स्टूडेंट ने अभी तक इस video को लाइक नहीं किया, फटाफट इस video को आप लोग लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा ताकि सभी स्टूडेंट का समस्या दूर हो सके। और चैनल पहली बार है चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।